पाठ सोलह, अपठित बोध UNSEEN PASSAGE. छात्रों की अर्थ ग्रहण की क्षमता के मूल्यांकन हेतु अपठित सामग्री पर आधारित प्रश्न दिए जा रहे हैं। अपठित सामग्री छात्र द्वारा पहले से पढ़ी नहीं होती है, अतः इसके द्वारा छात्र की योग्यता का मूल्यांकन उचित रूप से हो सकता है। अभ्यास हेतु कुछ अपठित सामग्रियां यहाँ दी जा रही हैं। छात्रों को उचित ढंग से इसका अभ्यास करना चाहिए। अपठित गद्यांश या पद्यांश का उत्तर लिखते समय निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखना चाहिए। एक, गद्यांश या पद्यांश को ध्यान से पढ़ना चाहिए। दो, प्रश्नों के उत्तर दी गई सामग्री से ही देने का प्रयास करना चाहिए। तीन, यथासंभव अपनी भाषा में प्रश्नों का उत्तर देना चाहिए। चार, उत्तर की भाषा सहज, सुबोध एवं स्पष्ट होनी चाहिए। अपठित गद्यांश। विनम्रता मनुष्य का आभूषण है। जो व्यक्ति विनम्र होता है और बड़ों का अभिवादन करता है, वह सबका प्रिय होता है। विनम्र मनुष्य की सभी सहायता करते हैं। ऐसे व्यक्ति में धैर्य, क्षमा, प्रेम, परोपकार आदि अनेक गुणों का विकास होता है। भगवान राम भी अपनी विनम्रता के कारण सभी के प्रिय थे। वे माता-पिता और गुरु का नित्य अभिवादन करते थे। अपने इन्हीं गुणों और लगन के कारण उन्होंने बाल्यकाल में शीघ्र ही सभी विद्याओं में दक्षता प्राप्त कर ली थी। विनम्रता में वह शक्ति निहित है जो क्रोध रूपी जहर को भी अमृत बना देती है। अपठित गद्यांश। हमारे आसपास जो कुछ भी है वह पर्यावरण कहलाता है। वायुमंडल, वृक्ष, नदी नाले, आसमान, बाग बगीचे, सड़कें, कारखाने आदि सभी कुछ पर्यावरण के अंतर्गत ही आते हैं। आज पर्यावरण की सबसे बड़ी समस्या इसके दूषित होने की है। कल कारखानों से उठता धुआं, नगरों में बढ़ती भीड़ तथा यातायात के साधनों की लगातार बढ़ती हुई संख्या इसे प्रदूषित करती जा रही है।
इसे प्रदूषित करने वाले कोई और नहीं बल्कि हम ही हैं। बढ़ती जनसंख्या के कारण हमारी जरूरतों में भी निरंतर बढ़ोतरी होती गई है। उन जरूरतों को पूरा करने के लिए हमने सीधा पर्यावरण पर प्रहार किया और आज स्थिति यह है कि हम स्वयं सांस लेने में कतराते हैं। बढ़ते हुए जल, भूमि और ध्वनि प्रदूषण ने हमारे जीवन को खतरे से भर दिया है। लगातार बढ़ने वाले इस पर्यावरण के प्रदूषण को दूर करना होगा। इसे दूर करने के प्रयास भी हमें करने हैं। हमें चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा वृक्ष लगाकर हम वायु को शुद्ध करने में अपना योगदान दें। पर्यावरण में धूल धुएं की मात्रा को कम करने के लिए हमें वाहनों के प्रयोग पर रोक लगानी होगी तथा जल की शुद्धता के लिए लोगों में जागृति लानी होगी ताकि वे नदियों में कूड़ा करकट तथा रसायन न डालें। इस प्रकार हम अपने पर्यावरण की सुरक्षा ही नहीं करेंगे, वरन प्रकृति को सुंदर बनाने में भी अपना योगदान देंगे। पठित गद्यांश। आदर्श नागरिक वह है जो अपने कर्तव्यों और अधिकारों को समझकर अपने कर्तव्यों का दृढ़ता से पालन करता है। वह जानता है कि उसे अपने अधिकारों का समुचित रूप से उपयोग किस प्रकार करना चाहिए। इन सब बातों से परिचित होने के लिए नागरिक का शिक्षित होना भी बहुत जरूरी है। शिक्षित नागरिक ही लोगों में जागृति लाने का काम कर सकता है। किसी भी देश की प्रगति का आधार वहां रहने वाला प्रत्येक नागरिक होता है। एक अकेला व्यक्ति देश को प्रगति की राह पर आगे कभी नहीं ले जा सकता। देश को समृद्ध बनाने के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर करना ही प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होता है। आदर्श नागरिक वही होता है जो केवल अपने कल्याण की बात नहीं सोचता, बल्कि दूसरों के हित को ध्यान में रखते हुए कार्य करता है। दूसरों के हित में ही देश का हित तथा देश के हित में अपना हित छिपा होता है। आदर्श नागरिक में आपसी सहयोग, प्रेम व परहित की भावना का होना भी अति आवश्यक होता है। इसी के द्वारा वह स्वयं आदर्श नागरिक कहलाता हुआ दूसरों में आदर्श की भावना का संचार करता है। आदर्श नागरिक देश के प्रति समर्पण की भावना रखता है। वह देश को उन्नति की राह पर ले जाने के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर कर देता है।
अपठित गद्यांश। कोयल मधुर वाणी बोलती है, इसलिए उसकी वाणी सभी सुनना चाहते हैं। वह सभी को प्रिय होती है। कौवा कर्कश वाणी में बोलता है, इसलिए उसकी आवाज कोई सुनना नहीं चाहता है। जो व्यक्ति मीठी वाणी बोलता है वह सभी का प्रिय होता है। मीठी वाणी औषधि के समान होती है, इससे व्यक्ति का मन प्रसन्न होता है। कड़वी वाणी तीर के समान कष्ट पहुंचाती है। हमें सदैव मीठी वाणी बोलनी चाहिए। इसी से समाज में हम आदर और सम्मान प्राप्त कर सकते हैं। अपठित पद्यांश। हट कर बैठा चांद एक दिन माता से यह बोला, सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक झिंगोला। सन सन चलती हवा रात भर, जाड़े से मरता हूँ, ठिठुर ठिठुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूँ। आसमान का सफर और यह मौसम है जाड़े का, ना हो अगर तो ला दो कुर्ता ही कोई भाड़े का। अपठित पद्यांश। सच है विपत्ति जब आती है, कायर को ही टहलाती है। सूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते। विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। अपठित पद्यांश। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, वस्तु अमोलक दी मेरे सतगुरु, कृपा करी अपनायो। जन जन की पूंजी पाई, जग में सभी खोवायो। खर्चे नहीं कोई चोर न लेवे, दिन दिन बढ़त सवायो। सत की नाव खेवटिया सतगुरु, भवसागर तर आयो। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, हरक हरक जस गायो।